DOPHAR Tak sponsored by Kautilya academy Rewa.
नमस्कार, Vindhya टाइम्स में आपका स्वागत है। दोपहर तक की दो बड़ी खबरों के साथ हाजिर हुए हैं। पहली खबर की बात, बात करते हैं। आरक्षण का मामला Madhya Pradesh में बढ़ता जा रहा है। ये मामला हर आ, प्रोसेस में पेच फंसा रहा है और इस मामले में अब बड़ी अपडेट सामने आई है। सत्ताईस फीसदी ओबीसी आरक्षण मामले को लेकर जबलपुर हाईकोर्ट में अंतिम सुनवाई एक अगस्त से रोज दोपहर एक बजे रोज दोपहर एक घंटे होगी। हाईकोर्ट ने 27 फीसदी आरक्षण पर अंतरिम रोक बरकरार रखी है। राज्य सरकार ने सॉलिसिटर जनरल की अनुपलब्धता के कारण समय मांगा था। इस मामले में सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया राज्य सरकार का पक्ष रखेंगे। जस्टिस शील नागू और जस्टिस डीडी संबल की बेंच में सुनवाई होगी। तो एक बड़ी अपडेट सत्ताईस फीसदी आरक्षण के मामले को लेकर अब इस पूरे मामले में जबलपुर हाईकोर्ट ने यह आदेश जारी किया है। अंतिम सुनवाई एक अगस्त से हर रोज एक घंटे होगी। देखना होगा कि इस पर फैसला क्या होता है। बढ़ते हैं दूसरी खबर की ओर। श्रावण मास के दूसरे सोमवार पर महाकाल मंदिर में श्रद्धालुओं की भारी भीड़ देखी गई। उज्जैन में महाकाल के दर्शन करने के लिए दूर-दूर से लोग आए हैं और भीड़ काफ़ी ज़्यादा हुई है। एक खबर यहां से सामने आ रही है जहां पर दर्शन करने आए महाकाल मंदिर में आए दो श्रद्धालु भीड़ में दबकर घायल हो गए। इतनी ज़्यादा भीड़ कि ये दो श्रद्धालु भीड़ में फंस गए और दब गए। दोनों गुना के रहने वाले बताए गए हैं। गुना से चौदह श्रद्धालुओं का ग्रुप आया था। महाकाल मंदिर से एक किलोमीटर पहले चारधाम मंदिर पर श्रद्धालु कतार में लगे थे, तभी उनके साथ हादसा ये हो गया। दोनों को अस्पताल में भर्ती कराया गया है। सुबह छः बजे से बारह बजे तक दो लाख श्रद्धालु महाकाल के दर्शन कर चुके हैं। तो ये पूरी अपडेट अभी तक की कि कितने श्रद्धालु दर्शन कर चुके हैं, लेकिन एक बड़ी घटना होते होते टल गई। हालांकि जो दोनों श्रद्धालु घायल हुए हैं उन्हें अस्पताल में इलाज के लिए भर्ती कराया गया है।
DOPHAR Tak sponsored by Kautilya academy Rewa.